नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Objective Center पर। दोस्तों, जो भी कैंडिडेट थे डीआरडीओ के, जिन्होंने दोस्तों एग्ज़ाम दिया हुआ था S T A B post का और उनका रिजल्ट दोस्तों ओपन करने में दिक्कत हो रहा था, तो दोस्तों यहाँ पर डीआरडीओ ने अपडेट किया हुआ है। और दोस्तों अब आप लोगों के लिए डीआरडीओ ने चार यहाँ पर लिंक प्रोवाइड कर दिया है, जिसके थ्रू आप अपना रिजल्ट आप लोग चेक कर पाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं DRDO C E P T A M ten D R T C, आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो देखिए इस ऑप्शन पर जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों, तो देखिए आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट के नीचे आप लोग जब जाएंगे नीचे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए data entry DRDO entry test C P T A M ten D R T C. तो यहाँ पर दोस्तों नीचे देख सकते हैं click here to check the C B T tier first result S T A B server चार, सर्वर तीन, सर्वर दो, सर्वर एक, यहाँ पर चार सर्वर इन्होंने प्रोवाइड किया हुआ है दोस्तों। अब आप लोगों को अपना रिजल्ट देखने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो आप लोग दोस्तों अगर पहला ओपन करिए, पहला नहीं हो रहा है तो दूसरे से ओपन करिए, दूसरा नहीं हो रहा तीसरे से, तीसरा से नहीं हो रहा है तो चौथे से। मैं यहाँ पर आप लोगों के सामने डायरेक्ट ओपन करके दिखा रहा हूँ। जैसे कि दोस्तों मैं आपको दूसरा वाला कर रहा हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए आपको इस तरह से ओपन क्लिक कर देना है और यहाँ पर यस वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपके सामने दोस्तों यहाँ पर देखिए सर्वर यहाँ पर भी थोड़ा बिजी चल रहा होगा क्योंकि दोस्तों कैंडिडेट काफ़ी ज़्यादा हैं तो इसलिए। लेकिन यहाँ पर देखिए मैं इसे रिफ़्रेश नहीं करूँगा क्योंकि अभी ये धीरे धीरे हो सकता है ओपन हो ही जाएगा। और इन्होंने अब चार लिंक प्रोवाइड कर दिया है। और ये दोस्तों जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिए आपके सामने ये ओपन हुआ, मैंने यहाँ पर वीडियो को रोका भी नहीं है, आपके सामने ये ओपन हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से दोस्तों आपका ओपन हो चुका है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर अब यहाँ पर आप लोग दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर जो भी है आपका पोस्ट कोड, पोस्ट नेम, यहाँ पर result of tier first CBT. देखिए एग्रीकल्चर वाले हैं, ऑटोमोबाइल वाले हैं, botany, chemical engineering, chemistry, civil engineering, computer science, electrical and electronics engineering, और देखिए यहाँ पर है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, और यहाँ पर देखिए electronics and instrumentation, electronics and electronics communication ये और instrumentation, library science, mathematics, mechanical engineering, metallurgy. तो ये सभी कैंडिडेट के यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सभी का यहाँ पर लिंक आपको अवेलेबल मिलेगा। अब आपको करना क्या है दोस्तों, जो भी आपको रिजल्ट देखना हो आपको उस रिजल्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे कि दोस्तों मैं S T A B mechanical engineering का अगर ओपन करूँ तो मुझे इस लिंक पर क्लिक करना होगा, तो अवेलेबल वाले लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। और दोस्तों जैसे ही आप ओपन करेंगे तो दोस्तों ये आपका जो पेज है ये आपका ओपन हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर देखिए मेरा यहाँ पर नेट काफ़ी स्लो है, यहाँ पर नेट नहीं चल रहा है, वरना आप लोग देख सकते थे ये आपका ओपन हो जाता। हालांकि देखिए यहाँ तक आपका ओपन भी हो रहा है, देखिए आपके सामने ही, मैंने अभी इसे रिफ्रेश भी नहीं किया हुआ है। तो दोस्तों ये जो चारों लिंक हैं ये दोस्तों अगर आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट से प्राप्त कर सकते हैं, ठीक। और जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसका जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक। अब देखिए, ये देखिए आपके सामने ये पेज आपका ओपन हो चुका है। मैं यहाँ पर रिफ्रेश नहीं कर रहा हूँ कि मतलब ये आप वीडियो को बीच में रोक नहीं रहा हूँ, आपके सामने ये पूरा ओपन हो रहा है। अगर आपको दोस्तों मैकेनिकल इंजीनियरिंग से है तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग देखिए, बाकी और किसी और ट्रेड से आपने अगर भरा हुआ था तो आपको रिजल्ट देखना है तो आपको इस तरह से ओपन कर लेना है। और यहाँ पर देखिए आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है, एप्लीकेशन नंबर डाल दीजिएगा। और इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको अपना डेट, मंथ और ईयर इस फॉर्मेट में आपको लिख देना है। तो यहाँ पर देखिए enter the date of birth, यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा। और इसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए ये जो कैप्चा कोड है आपको यहाँ पर डाल देना है, कैप्चा कोड, ठीक। इसके बाद यहाँ पर सबमिट वाले बटन पर आप लोग क्लिक करिएगा तो ये आपका रिजल्ट ओपन हो जाएगा, ठीक। तो इस तरह से दोस्तों आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। अब आप लोगों का ये जो सर्वर एरर वाला प्रॉब्लम आ रहा था अब वो दूर हो चुका है, क्योंकि इन्होंने अब चार लिंक प्रोवाइड कर दिया है। आप चारों में से किसी भी लिंक से आप लोग अपना रिजल्ट देख सकते हैं, ठीक। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि provisionally short listed candidate for tier second. तो जो भी स्टूडेंट टीयर सेकंड के लिए दोस्तों सेलेक्ट किए गए हैं प्रोविजनली शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट, तो उनका यहाँ पर अब रिजल्ट आप लोग चेक कर सकते हैं, ठीक। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और दोस्तों जो भी कैंडिडेट हैं दोस्तों, अगर दोस्तों आप हमारा टेलीग्राम जो है अगर आप लोग ज्वाइन नहीं किए हैं, Objective Center जो टेलीग्राम चैनल है और ग्रुप है, तो आप लोग उसे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। देखिए यहाँ पर Objective Center ये जो है टेलीग्राम, आपको इसे ज्वाइन कर लेना है, ठीक। यहाँ पर देखिए इसमें बयालीस सौ लगभग कैंडिडेट हैं, तो आपको इसे ज्वाइन कर लेना है। और कोई भी डाउट हो दोस्तों आप इस ग्रुप में, यहाँ पर हमने एक आपको आपके लिए ग्रुप भी बनाया हुआ है जो कि Objective Center ग्रुप से है। तो दोस्तों आपका कोई अगर डाउट है तो आप लोग इस Objective Center ग्रुप में आप लोग मैसेज करके पूछ भी सकते हैं, ठीक। और स्टडी से रिलेटेड जो भी मटेरियल होते हैं यहाँ पर प्रोवाइड भी किए जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर बहुत सारे लोग कमेंट भी किए हैं। और दोस्तों आरआरबी ग्रुप डी का भी रिजल्ट आ रहा है, आज से निकलना स्टार्ट हो चुका है। तो धीरे-धीरे और भी जो भी आरआरबी के वेब जोन है वो सभी अपना लिस्ट पब्लिश कर देंगे, जो भी स्टूडेंट्स हैं पास होंगे, ठीक, लिस्ट जारी किया जाएगा। तो वो भी लिस्ट यहाँ पर दोस्तों हम प्रोवाइड कर रहे हैं आप लोगों के लिए। देख सकते हैं यहाँ पर आरआरबी भोपाल का हमने यहाँ पर डाला हुआ है, ठीक। तो आप लोग इसे ज़रूर चेक कर लीजिए। और जब आप लोग दोस्तों इस ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे तो आप लोग देखिए कि इस पर क्लिक करिएगा, फिर नीचे आप लोग जाइएगा, यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा फाइल्स का। फाइल्स वाले सेक्शन में जाके दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको पीडीएफ मिल जाएगा आरआरबी भोपाल का। और प्रीवियस ईयर का पेपर भी दोस्तों यहीं से आपको मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं जैसे सिक्योरिटी गार्ड का हो गया, आईटीआई से रिलेटेड है, डिप्लोमा से रिलेटेड, ये सभी दोस्तों आपको पेपर मिल जाएगा। तो आप लोग दोस्तों Objective Center ये जो ग्रुप है आपको इसे ज्वाइन कर लेना है, ठीक। अगर कोई स्टूडेंट अगर ये नहीं चाह रहा कि ग्रुप ज्वाइन करना, क्योंकि ग्रुप में तो काफ़ी ज़्यादा मैसेज आते हैं, तो इसलिए आप अगर ग्रुप ज्वाइन नहीं होना चाहते हैं तो आपको Objective Center ये जो है टेलीग्राम है ये, आप इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। इसमें सिर्फ हम ही मैसेज करते हैं और कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट होता है और पीडीएफ होता है मैं इस ग्रुप में डाल, इस चैनल में डालता हूँ, ठीक। तो आप लोगों को Objective Center और Objective Center group दोनों को ज्वाइन कर लेना है। और देखिए दोस्तों ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है, देखिए यहाँ पर आप लोग यहाँ पर कि इन्होंने चार लिंक प्रोवाइड जो किया हुआ है, ठीक। ये जो लिंक है चारों के चारों मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप अपना रिजल्ट चेक कर लीजिए, ठीक। और वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगता हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, ठीक। तो सर्वर सेकंड से हमने आपको डाउनलोड करके दिखाया था, सर्वर सेकंड से भी चेक कर लीजिए आप लोग। अगर आप सर्वर थर्ड से जाना चाहते हैं तो देखिए सर्वर थर्ड से मैं यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ, तो यस वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो सर्वर थर्ड से भी ये आपका ओपन हो ही जाएगा। तो ये थोड़ा समय लगेगा क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मेरा यहाँ पर देखिए नेट काफ़ी स्लो चल रहा है, ठीक। तो ऐसा थोड़ा इशू है, लेकिन आप लोगों का अगर नेट सही चलेगा तो आप लोगों का भी ओपन हो जाएगा। मैंने वीडियो को कहीं पर रोका भी नहीं है, आप लोग खुद ही देख सकते हैं। देखिए ये भी आपका ओपन हो गया, सर्वर थर्ड भी। तो अब आप लोग देख सकते हैं अब इस पर कोई भी लोड नहीं है वेबसाइट पर, तो अब आप लोग अपना रिजल्ट ज़रूर चेक कर लीजिए, ठीक। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और जो चारों के चारों ये लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वहां से जाके देख लीजिए, ठीक। और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.